बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम Pakistan और Saudi Arabia के रिलेशंस देखने की कोशिश करते हैं। ये फॉरेन पॉलिसी का टॉपिक है। अगर आपको ये टॉपिक अच्छा लगे, आपको समझ आए, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं और इस वीडियो को लाइक भी कर सकते हैं और शेयर भी कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ। तो हम लोग शुरू करते हैं सबसे पहले Pakistan और सऊदी अरब के रिलेशंस का ओवरव्यू। तो सऊदी अरब का जो Pakistan का जो कंट्रीब्यूशन है इन रिलेशंस में वो क्या है, हम उसको देखने की सबसे पहले कोशिश करते हैं। तो Pakistan और सऊदीया में अच्छे ताल्लुकात हैं, ये हमें पता है, और उसकी वजह हमारी रिलीजियस अफिनिटी है और कल्चर है। हम ये जानते हैं कि Pakistan के जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें आर्टिकल 40 है और उस आर्टिकल 40 के मुताबिक Pakistan को अपनी फ़ॉरेन पॉलिसी में जो मुस्लिम कंट्रीज़ हैं उनके साथ अच्छे ताल्लुकात रखना बहुत ज़रूरी है। तो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन ये बाइंड करता है कि हम मुस्लिम वर्ल्ड के साथ बेहतरीन ताल्लुकात रखेंगे, तो उसकी वजह से हमारे ताल्लुकात जो Saudi Arabia है उसके साथ cordial हैं, अच्छे हैं। अब Pakistan दूसरा ये काम करता है सऊदी अरब के लिए, जिसकी वजह से ताल्लुकात ठीक हैं, वो ये है कि Pakistan सऊदी अरब को मिलिट्री सपोर्ट देता है। सऊदी अरब के जो pillots हैं वो पाकिस्तानी जो आर्म फोर्सेस हैं वो ट्रेन करती हैं और उसके साथ साथ हम उनको इक्विपमेंट्स भी फराहम करते हैं जो हम इधर उधर से लेते हैं, कभी चाइना से लेते हैं, कभी अमेरिका से लेते हैं, हम उनके साथ शेयर करते हैं और हम उनकी मिलिट्री को ट्रेन भी करते हैं, हम उनकी इन्फेंट्री को ट्रेन करते हैं। और उसके साथ साथ टेक्नोलॉजी के अरीना के अंदर, यानी जो टेक्नोलॉजी है, जो टेक्नोलॉजी है हथियार में, उस एरिना के अंदर भी हम Saudi Arabia की हेल्प करते हैं, तो हमारे ताल्लुकात उनके साथ अच्छे हैं। तीसरी चीज़, Pakistan trains the armed forces of Saudi Arabia. मैं पहले ही बता चुका हूँ कि हम arm forces of Saudi Arabia को हम ट्रेन करते हैं, उनको उनकी ट्रेनिंग करते हैं अच्छे से ताकि वो लड़ सकें। तो ये भी एक वजह है जिसकी वजह से हमारे ताल्लुकात उनके साथ अच्छे हैं। फिर उसके बाद Pakistan ने हमेशा ही सऊदीया की सॉवरेनिटी को प्रोटेक्ट करने की कोशिश की है। याद रहे कि नाइन्टीज़ नाइन्टीज़ के अंदर सद्दाम हुसैन ने कुवैत पे हमला कर लिया था और उसके ऑयल के रिसोर्सेज पे कब्ज़ा करना शुरू कर दिया था। तो उस वक्त ख़तरा हो गया था कि अगर हिटलर की तरह अपीजमेंट की पॉलिसी ली गई दुनिया की तरफ से, तो अगला निशाना सद्दाम का वो Saudi Arabia होगा। Pakistan ने इसी वक्त में, जब वो मुश्किल वक्त में Saudi Arabia था, उसको अपनी सॉवरेनिटी ख़तरे में लग रही थी, तो हमने क्या किया, हमने Pakistan ने आर्मी भेजी और कहा कि हम लोग प्रोटेक्ट करेंगे Saudi Arabia को एट ऑल कॉस्ट, हर एक कीमत पे प्रोटेक्ट करेंगे Saudi Arabia को। तो उसके बाद वो अलग बात है कि सद्दाम हुसैन को अमेरिका ने आके वहाँ से हराया और उसको भगाया वहाँ से, और बाद में 2003 में उसका भी बोरिया बिस्तर गोल कर दिया अमेरिकन्स ने, क्योंकि वो पैक्स अमेरिकाना चल रहा था और अमेरिका की पावर उस वक्त बहुत ज़्यादा थी।
उसके बाद जनाब 1976 के अंदर कुछ सिंबल्स हैं जिसकी वजह से हमने Saudi Arabia के साथ अच्छे तल्लुकात बनाने की कोशिश की है। ये सिंबॉलिक नेचर के कुछ एक्ट्स होते हैं, वो हम देखते हैं। 1976 में हमने Faislabad का नाम Faislabad इसलिए लगा रखा क्योंकि किंग फैसल थे और पहले Faislabad का नाम Lyallpur होता था। तो जनाब किंग फैसल की हमने शान में एक बड़ा अच्छा कारनामा किया, वो ये किया हमने तल्लुकात को बेहतर करने के लिए Lyallpur को Faislabad बना दिया। दूसरा, हमने 2006 के अंदर किंग अब्दुल्ला उस वक्त Saudi Arabia के किंग थे, तो निशान Pakistan सबसे हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड 2006 में उनको अवार्ड कर दिया और हमने कहा तो हमारे जो तल्लुकात हैं वो बेहतर हैं और ये सिंबॉलिक जो एक्शंस हैं वो करके हमने तल्लुकात को मज़ीद मजबूत करने की कोशिश की। अब Pakistan ने जो किया ये आपके सामने है, Saudi Arabia के लिए, अपने दोस्त मुल्क के लिए। अब Saudi Arabia ने Pakistan के लिए क्या किया, ये भी तो एक सवाल है, चलिए वो देखते हैं। तो Saudi Arabia ने जनाब Pakistan को हमेशा financial support दिया है। Pakistan की इकॉनमी उसका हमेशा से ही मसला रहा है। तो Saudi Arabia ने Pakistan को financial support दिया है और फिर वो Pakistan के जो पाकिस्तानीज़ हैं, जो लेबर है ओवरसीज़, उसको भी रखता है। जैसे वहाँ पे कोई प्लम्बर हैं, वो ड्राइवर हैं, इलेक्ट्रिशियंस हैं, वो वहाँ पे उनको वीज़ा देता है कि वो वहाँ पे आके काम करें और वो रेमिटेंसेस भेजते हैं अपने कंट्री के अंदर, जिससे हमारा फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व बढ़ता है। तो ये Saudi Arabia ने दो हमारे लिए काम किए, हमारे पाकिस्तानियों को लेबर फोर्स को वहाँ पे एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड की और दूसरा हमेशा ही financial support दी है। फिर Saudi Arabia ने Pakistan को दोनों वॉर्स में, इंडिया की वॉर्स में Pakistan के स्टांस की तायीद की है और उसके साथ साथ कश्मीर इशू के पे के ऊपर भी Pakistan के स्टांस को Saudi Arabia सपोर्ट करता रहा है। अब दोनों कंट्रीज़ के व्यूज़ सेम थे जब अफ़गानिस्तान के अंदर सो, सोवियत यूनियन ने हमला किया। दोनों ने ही तालिबान को या दोनों ने ही मुजाहिदीन को ट्रेन किया, पैसे दिए। Pakistan ने ट्रेन किया था, Saudi Arabia ने पैसे डाले थे ताकि सोवियत यूनियन को हरा के भगाया जा सके। और हमने देखा कि नाइनटीज़ एट्टी नाइन के अंदर, फरवरी 1989 प्रोबेबली it was, जब सोवियत यूनियन अफ़गानिस्तान से भाग गया और Pakistan और Saudi Arabia की विक्ट्री हुई, क्योंकि उनका स्टांस ये था कि सोवियत यूनियन को यहाँ से चले जाना चाहिए। तो ये भी एक सिमिलर व्यूज़ थे, तो कन्फ्लुएंस ऑफ इंटरेस्ट था, तो कन्फ्लुएंस ऑफ इंटरेस्ट से आपके रिलेशन मजबूत हो गए। उसके बाद नाइन्टीज़ नाइन्टीज़ में Pakistan पे मुश्किल दौर आया जब अमेरिकन ने प्रेसलर अमेंडमेंट और बोलान अमेंडमेंट ये लगाते थे, प्रेसलर अमेंडमेंट लगाई थी। तो उससे क्या था कि Pakistan के ऊपर पाबंदियाँ लगा दी थी क्योंकि Pakistan न्यूक्लियर प्रोग्राम को परसू कर रहा था। तो जब Pakistan ने धमाके करना शुरू किए तो Pakistan ने Saudi Arabia को अपने एतमाद में लिया था, बताया था कि अब हम टेस्ट करने वाले हैं न्यूक्लियर वेपन्स का, और पचास हज़ार बैरल पर डे ऑयल भी आपको आता रहा है सऊदी अरब की तरफ से जब आप पे सैंक्शंस थी। तो ये भी इस बात का सबूत है कि Pakistan को वो हेल्प करते रहे।
उसके बाद Pakistan में मदरसा बिल्ड करने में भी Saudi Arabia का बड़ा रोल है। पहले 800 मदरसा बिल्ड किए नाइन्टीज़ एटीज़ के अंदर, तो ये बढ़ते बढ़ते सत्ताईस हज़ार मदरसा बन चुके हैं। तो एजुकेशन सेक्टर के अंदर भी Saudi Arabia का आपके यहाँ बहुत बड़ा रोल है। ये सारे फैक्टर्स, फाइनेंशियल सपोर्ट, वो इंडिया के ख़िलाफ़ हमारे स्टांस की तायीद करना, अफ़गानिस्तान इशू पे सेम व्यूज़ रखना और न्यूक्लियर वेपन्स बनाने के दौरान जो मुश्किलात हैं उसमें Pakistan की माली मदद करना और उसके साथ साथ Pakistan के एजुकेशन सेक्टर में जो कंट्रीब्यूशन है, ये सम ऑफ मैनी एक्शंस हैं जिसकी वजह से हमारे ताल्लुकात Saudi Arabia के साथ बहुत ज़्यादा बेहतरीन हैं, खूबसूरत हैं। अब हम देखते हैं कि हमारी फाइनेंशियल सपोर्ट कैसी हुई है। जब भी पाकिस्तानी Saudi Arabia के किसी भी लीडर को जप्पी डालेंगे, हग करेंगे, तो उसके बदले में बिलियंस ऑफ डॉलर सऊदीया को Pakistan को देने पड़ते हैं। तो सबसे पहले 2001 में पहली बार जब भी डली, जब मुशर्रफ थे यहाँ पे, तो जनाब 380 बिलियन रुपीस का सॉफ्ट लोन Pakistan को प्रोवाइड किया ताकि Pakistan के जो बजट का डेफिसिट है उसको पूरा किया जा सके। दूसरी बार जब जप्पी डाली गई Saudi Arabia के किसी लीडर को, तो जनाब 2003 में 2 बिलियन का लोन दिया गया। बाद में Pakistan लोन देने में 2 बिलियन डॉलर का लोन, ये डॉलर है 2 बिलियन, तो बाद में जब Pakistan वो लोन वापस करने में नाकाम हो गया तो उसको ग्रांट्स में चेंज कर दिया गया। तीसरी बार 2006 में दोबारा एक और जफ्फी डाली गई Saudi Arabia के लीडर को और दो सौ बहत्तर बिलियन डॉलर्स की, मिलियन डॉलर्स की, सॉरी, दो सौ बहत्तर मिलियन डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट Pakistan में आ गई। तो ये जफ्फी दो सौ बहत्तर मिलियन डॉलर में Saudi Arabia को पड़ गई अल्टीमेटली। और आखिर में जनाब इमरान खान साहब की जफ्फी तो वैसे ही बहुत मशहूर है, और इमरान खान साहब ने जब जफ्फी डाली किंग सलमान को, अभी अभी अपने टेन्योर के दौरान उनके जो इम्पीचमेंट है या उनका नो कॉन्फिडेंस वोट से पहले, तो वो उस जप्पी ने Pakistan में ऑयल रिफाइनरी की एस्टेब्लिशमेंट के लिए इन्वेस्टमेंट लाए। यानी Saudi Arabia ने प्रॉमिस किया Pakistan को कि वो बहुत सारे पैसे ला के Pakistan में ऑयल रिफाइनरी बनाएगा। तो खान साहब की जफ्फी जो है उसने Pakistan को ऑयल रिफाइनरी दिलाई। अगर आपको ये लेसन बहुत अच्छा लगा हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं और इस वीडियो को लाइक भी कर सकते हैं। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।